रुपजी बात करेंगे यहां से अगर एडिबल वाल की तो देखने की मसर सीट का डवंबर वादा 8,180 पर है सवाइक फिस्दी की तेजी के साथ डिफाइन सुह तेल का अक्टूबर वादा 1289 पर और सोयबीन का अक्टूबर वादा 5,390 पर रुपजी देख रहे हैं कि सोयबीन का वैदा 1,500 से भी नीचे लुड़कता है अब आपको क्या लगता है जिस आपसे मंडियों के अंदर सोयबीन की आवकों में बड़त देखने को मिल रही है और सरकार ने भी स्टॉक लिमिट लगा दी है खादे तेलों के उपर अब आपको क्या लगता है आयाच शुलक में कमी करना स्टॉक लिमिट लगा देना और मंडियों में आवके बड़ जाना इसकी वज़ा से सोयबीन का वैदा बजार 5,000 तक भी लुड़क सकता है रेके बिलकुर अकलेश मैंने बहुत पहले ही बता दिया था कि सोयबीन नीचे में 5,000 से लेकर 4800 की रेंज जो है मैं देख रही हूँ कि आने वाले दिनों में सस्टेनिबिलिटी जो है वहाँ पर आ सकती है इसके अंदर अभी जो है बजारों में तेजी गाया वो चुकी है खादय तेलों की स्टेशली बात करूं तो अब बहुत जादा तेजी नहीं है और त्यारी सीजन की जो मांग की उमीद कर रहे थे उसके चलते जो गिरावट आनी है वो थमती हुई नजर आएगी लेकिन बजार बहुत जादा उटते हुए दिखाई नहीं देंगे त्यारी सीजन के चलते हैं सस्टेनिबिटी आ सकती है गिरेंगे मार्केट लेकिन तेजी भी नहीं है बहुत जादा और जब फैस्टिवल सीजन के खतम होने के बाद मुझे लगता है कि अंदर गिरावट बढ़ सकती है और नीचे में जो है बजार यहां से करंट लेवल से चार्सों से पांसो पॉइंट लोड़कते हुए दिखाई दे सक यानिकी रिफाइंड तेल इनकर गरता हुए नजर आ सकता है सोएबीन के अंदर बाद वजार की बात करें यहांपर सोएबीन के वजार में गिरावट देखनी को मिल सकती ही दिखाई जी के अनूसर सोएबीन का बाद वजार नीचे में अयर्क शों तक लोड़कता हुए न